Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि spondylolisthesis को पता करने के लिए आप किस क्लिनिकल टेस्ट का एग्जामिन करेंगे। दोस्तों, अभी तक सिर्फ हम रेडियोलॉजिकल इमेजिंग से ही spondylolisthesis का पता लगाते हैं, पर एक बहुत अच्छा क्लिनिकल टेस्ट भी है जिससे आप फाइंडिंग करवाने से पहले इस क्लिनिकल टेस्ट को कर सकते हैं और पेशेंट के अंदर spondylolisthesis का पता लगा सकते हैं सिर्फ इस क्लिनिकल टेस्ट के द्वारा। तो आज की वीडियो में आपको बताएंगे इस पूरे टेस्ट के बारे में, साथ ही आपको बताएंगे कि इस टेस्ट से आप किस तरीके से आइडेंटिफाई करेंगे spondylolisthesis को, पेशेंट पोजीशन क्या रहेगी, इस टेस्ट को कैसे करना है और साथ ही आपको बताएंगे कि पॉजिटिव फाइंडिंग क्या इंडिकेट करती है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। और साथ ही दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे ज्वाइन बटन पर क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी प्रीमियम वीडियोज़ है जो सिर्फ हमारे मेंबर्स के लिए अवेलेबल है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, spondylolisthesis को पता करने के लिए हम जिस टेस्ट का यूज़ करते हैं उस टेस्ट का नाम है स्टैंडिंग स्टॉक टेस्ट। ये टेस्ट करने से आप spondylolisthesis का पता लगा सकते हैं या हम ये कह सकते हैं कि आप उसको प्रिडिक्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि इस टेस्ट को किया कैसे जाता है। दोस्तों, इस टेस्ट को करने के लिए आपको पेशेंट को कमांड देना होगा कि उस पेशेंट को एक लेग पर खड़ा होना है, सिंगल लेग पर पेशेंट को आपको स्टैंडिंग करवाना है। फिर आपको पेशेंट का जो ट्रंक है उसमें एक्सटेंशन देना है। इस दौरान पॉजिटिव फाइंडिंग ये इंडिकेट करेगी जब पेशेंट कंप्लेन करेगा कि उसके low back pain हो रहा है ऐसा करने पर, यानी कि जब पेशेंट को आप सिंगल लेग स्टैंड करवा के उसके ट्रंक को एक्सटेंशन में लेके जाएंगे तो उसके बैक में अगर low back pain होता है, उसके बैक में अगर पेन होता है तो आप ये मानेंगे कि उसको spondylolisthesis है, ये प्रिडिक्ट आप कर सकते हैं और उस पेशेंट को आप इमेज फाइंडिंग के लिए, रेडियोलॉजिकल इमेजिंग के लिए आप उसको भेज सकते हैं। तो दोस्तों, आपको इस टेस्ट को दोनों पैरों के साथ रिपीट करना है। अगर पेशेंट को सिर्फ यूनिलैटरल साइड पे पेन होता है तो आप इसकी वजह एक फ्रैक्चर भी हो सकती है या फिर कोई एसआई जॉइंट की कोई पैथोलॉजी भी हो सकती है। तो दोस्तों, इस क्लिनिकल टेस्ट के माध्यम से आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि पेशेंट को spondylolisthesis है या नहीं है। अगर आपको ये प्रिडिक्शन करना है कि भाई पेशेंट को spondylolisthesis है, इस टेस्ट के फाइंडिंग से अगर आपको पता चलता है तो आप उस पेशेंट को फर्दर इन्वेस्टिगेशन के लिए भेज सकते हैं और पता कर सकते हैं ये क्लिनिकल टेस्ट कितना रिलेवेंट है। तो दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलें और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.